आज हम देखेंगे कि Facebook Pixel क्या होता है और Facebook Pixel को अपनी website पे कैसे install करते हैं Facebook Pixel फेस्बुक के द्वारा दिया गया code होता है जिसे हम अपनी website में install करते हैं और track करके जो हमारे customer या जो भी visitor हमारी website पे आता है हम उने फिर से अपने marketing के लिए re-target करते हैं अब आईए देखते हैं सबसे पहले Facebook Pixel Generate कहां से करते हैं यह हम अपने Facebook Ad Manager के dashboard में login है अगर आप को Facebook Ad Manager में login कैसे किया जाता है यह देखना हो तो नीची दिए कि description box में मैंने एक video बनाया हुआ है उस पे जाके आप देख सकते हैं हम यहां पर आते हैं यहां से पिक्सल पर गए देखे पिक्सल यहां क्लिक किया Facebook पिक्सल बेसिकली आप एक्जामपल ले सकते हैं आपकी घर्म पर जो भी एलेक्ट्रिक का मीटर लगा होगा कि वहां से हमने कितने मीटर यूज किया हुआ है यह देखे मैंने एक बनाया हुआ है यहां सेरा मैनुवली जो आप करते हैं तो आपको एक कोड मिलता है अब देख सकते हैं यह कोड मिला हुआ है नहीं तो इस कोड को आप कॉपी करके कॉपी कर सकते हैं इस पूरे कोड को अधरवाज आप सिंपल इस कोड को कॉपी कीजिए और अपने वेबसाइट जो कि वर्डप्रेस में बनी होगी तो वहाँ पर लिखिए ओफिसियल फेस्बुक पिक्सल आप सर्च करेंगे यह आ जाएगा देखिए इसे इंस्टॉल कर लिए पहले सी किया हुआ है एक्टिव करेंगे तो एक्टिव करने के पाद सेटिंग में आप जाएंगे यहां पर फेस्बुक पिक्सल आजाएगा फेस्बुक पिक्सल आते ही आपको यह कूड यहां से उठाके यहां पे है यहां पे है इसको यहां पे लाके पेस्ट कर देना और सेव कर देना है अब आपका फेस्बूक पिक्सल आपके वर्डप्रेस वेब साइट में इंस्टाल हो गया है